Everyone, I am Navya Agarwal और आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आई हूँ। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि हम अपने पीसी की स्क्रीन का वॉलपेपर कैसे चेंज कर सकते हैं। तो फ़ोन में वॉलपेपर चेंज करना बहुत ही ईजी होता है, इसी तरह हम पीसी का भी बहुत ही ईजीली वॉलपेपर चेंज कर सकते हैं। और आज की वीडियो में आपको ये भी बताऊंगी कि मैंने इस वॉलपेपर में अपनी पिक्चर कैसे लगा रखी है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने कर्सर में करना होगा राइट क्लिक और फिर आप जाएंगे पर्सनलाइज वाले ऑप्शन पे। फिर हम इसको स्क्रीन को बड़ा कर लेंगे। उसके बाद जो मैंने अपनी पिक्चर लगा रखी है, सबसे पहले वो वाली थीम आ रखी है और उसके बाद विंडोज की डिफॉल्ट थीम्स है, जिसमें क्या है विंडोज, लाइंस एंड कलर्स और फ्लावर्स। हम इसमें से कोई सा भी ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं सिलेक्ट करूँ विंडोज वाला ऑप्शन तो आप देख सकते हैं कि हमारा Background चेंज हो चुका है। अगर मैं लाइंस एंड कलर्स वाले ऑप्शन पे जाती हूँ तो ये दोबारा चेंज हो गया। और अगर आप देख सकते हैं कि इसमें पता चल रहा है कि यहाँ पे काफी सारी पिक्चर्स हैं, तो हम इसमें क्लिक करेंगे। यहाँ पे जो है डेस्कटॉप Background वाले ऑप्शन पे हम इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बहुत सारी पिक्चर्स हैं। अगर मुझे इन सारी पिक्चर्स को शफल करना है तो हम शफल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। अगर हम चाहते हैं कि ये सारी पिक्चर्स हर आधे घंटे बाद चेंज हो तो आधे घंटे वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर हम जितने भी टाइम का चाहते हैं हम उतना टाइम सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे है पिक्चर पोजीशन, पिक्चर की स्टाइल। तो पिक्चर की स्टाइल आप fill, fit, stretch, style, centre, जिस स्टाइल में आप करना चाहते हैं आप उस स्टाइल में कर सकते हैं। अगर मैं चाहती हूँ कि सिर्फ एक ही पिक्चर हो तो हम यहाँ पे जाएंगे क्लियर ऑल वाले ऑप्शन पे और मुझे इनमें से जो एक पिक्चर चाहिए हम वो वाली सेलेक्ट कर लेंगे। अगर मुझे ये वाली चाहिए तो मैं ये वाली ऑप्शन सेलेक्ट कर लूंगी। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये आ चुका है। लेकिन अगर मुझे दोबारा सारे करने हैं तो हमें सब में टिक ऐसे करने की जरूरत नहीं है, हम दोबारा से कर सकते हैं सिलेक्ट ऑल पे और ये सारी पिक्चर सिलेक्ट हो चुकी हैं। अब इसमें से अगर हम चाहते हैं कि ये सारी आए तो हम सारी भी सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट है, हम बैक जाएंगे और फिर हम देखेंगे कि यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन है फ्लावर्स का। तो अब यहाँ पे फ्लावर्स का आ गया है। हम दोबारा डेस्कटॉप Background पे जाएंगे तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पे फ्लावर्स के बहुत सारे ऑप्शन है और अगर हम इसमें से कोई भी चाहते हैं वो ले सकते हैं। जैसे कि अगर मुझे ये वाला चाहिए फ्लावर तो हम ये वाला फ्लावर लेके सेट कर सकते हैं और देख सकते हैं कि बहुत ही सुंदर लग रहा है वाला Background. उसके बाद अब हमारा विंडोज का डिफॉल्ट थीम्स तो खत्म हो गया, हमारे डिफॉल्ट थीम्स में बस ये दो ही थे। लेकिन पहले मैंने अपनी ये वाली पिक्चर लगा रखी थी, तो मैं आपको बताऊंगी कि मैं अपनी ये वाली पिक्चर कैसे लेकर आई। उसके बाद दोबारा पर्सनलाइज पे जाएंगे और अब हम जाएंगे डेस्कटॉप Background पे और फिर हम जाएंगे ब्राउज वाले ऑप्शन पे। ये फोल्डर मैंने पहले खोला था इसलिए खुला हुआ है और मैं आपको बता देती हूँ कि कैसे करना है। हम जो भी आपका फोल्डर है आप वो वाला फोल्डर खोल सकते हैं। जैसे कि मेरा इस वाले फोल्डर में था, मैं अपना फोल्डर खोलूंगी।
देख सकते हैं कि यहाँ पे सारी पिक्चर्स आ गई है और इसमें से हमें जो भी पिक्चर चाहिए हम वो वाला पिक्चर ले सकते हैं। जैसे कि मैंने अभी ये वाली पिक्चर ले रखी थी, अब यहाँ पे बहुत सारी पिक्चर्स हैं तो हमें टिक हटाने में बहुत टाइम लग जाएगा, तो इसलिए हम डायरेक्ट क्लियर ऑल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और अब हम इसमें से जो पिक्चर सेलेक्ट करना चाहते हैं वो वाली पिक्चर सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि अगर मुझे ये वाली पिक्चर चाहिए तो हम ये वाली पिक्चर ले लेंगे। अब अगर मुझे ये सारी पिक्चर्स चाहिए तो मैं सिलेक्ट ऑल पे जाऊंगी और फिर मैं इनको शफल कर सकती हूँ, पिक्चर की पोजीशन चेंज कर सकती हूँ, कितनी देर में पिक्चर चेंज हो ये कर सकती हूँ। जैसे कि मैं अभी वन डे कर सकती हूँ या फिर ट्वेल्व आवर्स कर सकती हूँ, मैं जो करना चाहूँ वो कर सकती हूँ। नेक्स्ट है when using battery power pause slide show to save power. अगर आपने शफल पे लगा रखा है या फिर स्लाइड शो लगा रखा है तो इस ऑप्शन से क्या होगा कि अगर आपका बैटरी की पावर कम हो रखी है तो वह स्लाइड शो पॉज हो जाएगा, जिससे कि आपकी बैटरी की पावर सेव होएगी, ज़्यादा खर्च नहीं होगी। अब हम दोबारा क्लियर ऑल पे क्लिक करेंगे और मुझे ये वाली फोटो चाहिए तो मैं ये वाली फोटो क्लिक करूंगी और फिर मैं जाऊंगी सेव चेंजेस पे। मैंने फोटो क्लिक कर ली, सेव चेंजेस पे जाएंगे तो आप देख सकते हैं कि मेरी पिक्चर आ गई है। अब मैं दोबारा से अगर अपनी पिक्चर चेंज करना चाहती हूँ तो वही वाला Background खुला हुआ है, मैं ये वाली सिलेक्ट कर सकती हूँ और मैं दोबारा सेव चेंजेस पे जा सकती हूँ और मेरी पिक्चर दोबारा चेंज हो गई है। तो हम इसमें से जो भी पिक्चर चाहे हमारी वो वाली पिक्चर आ सकती है। अब मैं अगर चाहती हूँ कि मेरी वो ही वाली पिक्चर रहे पुरानी वाली, तो हम दोबारा से पुरानी वाली पिक्चर को क्लिक कर सकते हैं। तो ये आपकी मर्जी है, आप अपनी कौन सी पिक्चर को लेना चाहते हैं। तो मैंने दोबारा अपनी पुरानी वाली पिक्चर ले ली है। अब यहाँ पे हाई कॉन्ट्रास्ट थीम से आप अपना कॉन्ट्रास्ट भी चेंज कर सकते हैं कि आपको किस तरह का कॉन्ट्रास्ट चाहिए। कई लोग होते हैं कि वो अपने फोन में ब्लैक कलर का कॉन्ट्रास्ट रखते हैं, काफी लोग व्हाइट कलर का रखते हैं, तो आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं कॉन्ट्रास्ट। नेक्स्ट है कलर, कि जो आपका Background है उसका कलर कैसा होना चाहिए। Change the colour of a window borders and task bar. जो हमारा टास्क बार है या फिर जो भी आपके बॉर्डर्स है उसका कलर चेंज हो जाएगा। अब मैंने कुछ चेंज नहीं किया तो इसलिए मैं कैंसिल पे क्लिक कर सकती हूँ। अगर हमने कुछ चेंज किया है तो हमें सेव चेंजेस पे क्लिक करना पड़ेगा, अगर हम उस पर नहीं करेंगे तो हमारे चेंजेस सेव नहीं हो पाएंगे। नेक्स्ट है साउंड्स पर, अगर आप कोई साउंड डालना चाहते हैं तो आप वो साउंड भी डाल सकते हैं अपने लैपटॉप में। रिकॉर्डिंग, प्लेबैक, कम्युनिकेशंस, तो आप इसमें से भी सिलेक्ट कर सकते हैं साउंड्स। जो हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है वो होता है स्क्रीन सेवर का। स्क्रीन सेवर क्या होता है कि जब आप अपने लैपटॉप या फिर पीसी पे काम नहीं कर रहे हैं तो स्क्रीन सेवर शुरू हो जाता है। जैसे कि अभी मैं इसमें अभी मैंने कोई स्क्रीन सेवर नहीं डाल रखा है, मैं यहाँ पे कोई भी डाल सकती हूँ, तो यह आपको प्रीव्यू भी दिखाएगा कि वो कैसा दिखेगा। वेट थर्टी मिनट्स, तो थर्टी मिनट्स अगर आपने काम नहीं किया है तो बबल्स आएंगे, थर्टी मिनट से पहले नहीं आएंगे। अब मैं इसको कम भी कर सकती हूँ या फिर मैं इसमें खुद से टाइप भी कर सकती हूँ। मुझे टेन मिनट्स चाहिए, मैं टेन मिनट्स कर सकती हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्रीव्यू आ गया कि वो कैसा दिखेगा।
हम्म तो आप देख सकते हैं कि बबल्स अच्छे लग रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे और भी ऑप्शंस है जैसे कि रिबन्स। यहाँ पे छोटी स्क्रीन में दिखा रखा है, मैं आपको प्रीव्यू करके दिखा देती हूँ कैसा लगेगा। और एक बार अपने कर्सर को हिलाएंगे तो दोबारा से वहीं से स्क्रीन आपकी शुरू हो जाएगी। अगर मैं करती हूँ on resume display log on screen, तो ये वाला ऑप्शन क्लिक करने से क्या होगा कि अगर मैं रिज्यूम करूंगी तो पहले मेरी लॉगिन वाली स्क्रीन दिखाई देगी और उसके बाद शुरू होगा। जैसे अभी हम अपने कर्सर को मूव करते हैं तो हमारा वहीं से स्क्रीन शुरू हो जाती है, लेकिन उसके लिए हमें अपने पासवर्ड डालना पड़ेगा और, और उसके बाद हमारा दोबारा स्क्रीन आएगी। फिर इसमें अगर आप कोई भी नहीं चाहते तो आप नन भी कर सकते हैं। अगर आप कोई टेक्स्ट डालना चाहते हैं तो आप अपना टेक्स्ट भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस, आप अपनी फोटोज डाल सकते हैं। फिर अगर हमने कुछ स्क्रीन सेवर डाला है तो हमें अप्लाई पे क्लिक करना पड़ेगा जिससे कि वो सेव हो जाए। तो मैं नन कर देती हूँ क्योंकि मुझे कोई स्क्रीन सेवर नहीं चाहिए, और हम अप्लाई कर देंगे तो ये सेव चेंजेस नहीं हुए। तो आप देख सकते हैं कि अपने पीसी का Background चेंज करना बहुत ही इजी था। आप बहुत ही इजीली अपने Background चेंज कर सकते हैं पीसी का। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और subscribe कीजिए। अगर आपको कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। Thank you, bye.